सुनेहरा अंडा और मादा कबूतर जंगल में एक पेड़ पर एक मादा कबूतर रहा करती थी उसने अपने घोसले में अंडे दिये थे सारे अंडे तो सफेद रंके ही थे पर उनमें एक सुनेहरा अंडा था यह देख मादा कबूतर पहले तो हैरान हुई पर फिर उसने सोचा कि सुनहरा अंडा भी तो उसी के पेट से निकला है इसलिए उसने बागी अंडों के साथ उसका भी ध्यान रखना शुरू किया एक दिन तेज हवा चली और कबुतर का गोंसला गिर गया जिस कारण मादा कबुतर के सारे अंडे टूट गये सिवाए उस सुनहरे अंडे के गोंसला देखकर मादा कबुतर बहुत दुखी हुई ए भगवान मैंने कितने भश्किल से अपना गोंसला बनाया था जिसमें मेरे अजन में मच्चे थे सब कुछ घतम हो गया इस निर्दई तूफानी हाँ को क्या आज ही चली थी तभी उसकी नजर पड़ी उस सुनहरे अंडे पर जिस अंडे को देखकर में घबरा गई थी वही अंडा बज गया कम से कम इसे तो सभाल कर रखूंगी फिर मादा कबुतर उस सुनहरे अंडे के पास गई और उसे प्यार से सहला कर उसका खूब दैन रखने लगी समय बीता उस अंडे से एक चिन्ड़ मिन्ड़ सा सुनहरा कबुतर निकला मादा कबुतर ने उसे खूब लाड़ से पाला और बड़ा किया उस नन्हे कबुतर का उड़ने का समय आ गया था पर मादा कबुतर उसे कहीं जाने नहीं दिया करती थी उसके लिए खाने का इंतिजाम वह खुद ही किया करती थी एक दिन मादा कबुतर की सहत बिगर गई उसे बुखार हुआ उड़ने की भी ताकत नहीं थी उसमें अपने अन्न का जुगाड करने नहीं जा पा रही थी और कोई चारा न होने पर उसने सुनहरे कबुतर को अपने पास बुलाया बिटा मेरी सिहत काफी खराब है मुझ में उड़ने की भे ताकत नहीं तुम्हारे लिए अन्न का इंतिजाम नहीं कर सकती और तुम्हें भूका भी नहीं रख सकती अब तुम्हें खुच जाकर अपना अन्न लाना होगा वरना तुम नहीं जी पाओगे पर मा मैं आज तक कभी इस खांसले से बाहर नहीं निकला मुझे तो पता भी नहीं कि कैसे जाना है मादा कबुतर कुछ न कह सकी वहाँ अपने बेटे को भूका नहीं देख पा रही थी जाने के स्थिती में न होते हुए भी मादा कभुतर के पास और कोई चारा नहीं था वहाँ बड़ी मुश्किल से बाहर गई और अपने बच्चे के लिए अन ले आई अपनी मा के क्षीन होती हालत में भी उसे बाहर जाना पड़ा ये देख सुनहरे कबुतर को बहुत दुख हुआ उसने रोते हुए अपनी माँ से कहा माँ मुझे माफ कर दो मुझे कुछ से ही नफरत हो रही है तुमारे इतनी सेहत खराब है तुम उड़ने की हालत में भी नहीं फिर भी मैं भूका ना रहू इसलिए तुम पीडा में रहते हुए भी मेरे लिए खाना लाई मैंने आपकी सिहत की सोची भी नहीं आज अगर मैं कहीं नहीं जापा रहा किसी काम का नहीं रहा तो इसका करण आपका हद से जादा लाड प्यार ही है मा ये आज मैं समझ गया हूँ मेरी भी समझ में ये बात अभी आई है बेटा तुम ऐसे ही रहे तो भविश्य में तुम्हारा क्या होगा ये सोच सोच कर मुझे डर सा लगने लगा है मा जब मेरे पंक नहीं थे तब तुम्हारा मेरे लिए अनलाना अनिवार्य था पर अब तो मेरे पंक है मैं उनका इस्तमाल नहीं करूंगा और भैसे गौसले में बैठा रहूंगा तो ये सही नहीं होगा ये मैं अच्छे से समझ गया हूँ इसलिए मैंने सोच लिया है कि अपसे अन्न लाने के लिए मैं ही जाया करूँगा और तुम घर पर आराम करोगी बहुत बड़िया बेटा कम से कम इस कारण तुछ में हिम्मत तो आई उस दिन से कबुतर हर रोज बहार जाकर अपनी मा के लिए और खुद के लिए अन्न का इंतिजाम करने लगा मादा कबुतर इस बात से बहुत खुश हुई थी अपने बेटे को देख मा बहुत निश्चिन्थ हुई हर माबाप को अपने बच्चों से लाड़ प्यार करना चाहिए पर इतना भी नहीं कि उससे बच्चे किसी काम के न रहे आत्मनेरबर होना जरूरी है माबाप का प्यार बच्चों को आगे बढ़ने में सहायक होना चाहिए यानि मेरे जैसे होने चाहिए है न मा?